ही गाइस हाई वेलकम बैक टू मैं चैनल सिंपल बीटी और लाइप स्टाइल बहुत दिनों से गाइस मुझे रिक्वेस्ट आ रहे थी कि मैं सिंगल साडी कवर बता दीजे तो आज मैं उसी का वेडियो अपलोडेट कर रही हूँ तो यहाँ पे दो पीस कपड़े की लेने है एक तरफ की लंबाई जो है वो है 18 इंच और यह जो लंबाई है वो 19 इंच है और चोड़ाई मैंने 18 इंच रखी है बाद में कुल्टिंग करने पर यह जो है श्रिंक हो जाता है तो इसलिए थोड़ा बढ़ा के हमें रखना होता है इसके अंदर आप किसी भी तरह का आप कर सकते हैं मोटी पैंट का कपड़ा हो आपके पास या फिस चावल की बोरी है इस तरह से या फिर आप कोई बड़ा पैकेट इस तरह से है तो आप उसका भी यूज़ कर सकते हैं तो कुछ भी यूज़ कर सकते हैं मैं इसमें चावल की जो बोरी आती है उसका यूज़ करू लगा सकते हैं उसको जाए सकते हैं यहां पर शेट का थागा यूजिओ है क्योंकि 2 शेट का कपड़ा मेरा था उपर की तरफ मैं आप जो क्रीमि शेड है उसका यूस computer और नीचे की तरफ मैं ने नरी नूहर जो परपलिश शेड जो मेरा है और ये कुल्टिंग करके हमने रेडी कर लिया है इसके बीच में हमने चावल की बोरी आइट कर दी है अब इसको नेक्स स्टेप हमें करना है तो नेक्स स्टेप करने के लिए यहां से हम इसको मार्क कर लेंगे ये टोटल हमारी लंबाई जो आ रही है उसकी टोटल तो यहां से इस तरह से मैंने उपर से ये पाच इंच का मार्क लगाया है जो आप लाइन देख रहे हो ये पाच इंच का हमें इस तरह से खड़ा करके मार्क लगा लेना और एक लाइन ट्रॉक कर लेनी है पूरे में यहां पर मैं इस तरह की transparent sheet ले रही हूँ, यह sheet बहुत एजली आपको market में मिल जाएगी, stationary shop पे भी मिल जाती है यह sheet, या फिर घर में ही आपका कोई समान आया है, तो उस में से उस sheet को भी आप use कर सकते हैं, जहां तक mark हमने लगाया है, उतने ही लंबाई चोड़ाई में यह sheet ह बाकि जो mark के उपर का हमारा fabric है, उसको हमें छोड़ देना है, तो यह देखिए, इस तरीके से मैंने इसको cut किया है, लंबाई और चोड़ाई में, यह हमने transparent sheet ready कर ली है, यहां पर गाइस जो 5 इंच का हमने mark लगाया था, वहां से फिर से मैंने 3 इंच पे mark लगाया है, और बीच में इसको center भी निकाल दिया है, center निकालने के बाद बगल से मैंने फिर से 4 इंच लिया है, और वहीं से मैंने इसको half circle कर दिया है, यह देखिए, इस तरह से half circle होगा, अब सबसे पहले हम इसकी cutting करेंगे, हाफ जो circle किया है उसको, तो यहां से half circle को वहां तक लिजा के, गुलाई तक कट कर लेना है, और गुलाई को कट करने के बाद, यहां से मैंने इसको 4 इंच लगाया है, तो इस 4 इंच को भी कट कर लेंगे, यह देखिए, इस तरह से कुछ कट कर लेना है हमें, यह कटने के बाद, यह इस तरह से आएगा, और यह हम इसको fold करके, इसका, य इसी कपड़े में ये बन जाएगा अलग से हमें इसको जॉइन करने की जरूरत नहीं होगी तो ये करने के बाद अब हमने जो शीट काट के रखी थी उसके उपर हमें इस तरह की पाइपिंग लगानी है बहुत से लोग पूछते हैं कि मैं जो है इस पर सिलाई लगाने से ये पैकेट फट सकता है तो उसके लिए क्या करना चाहिए तो एक तरीका उसका बता दे रही हूँ मैं कि किस तरह से सिलाई लगानी है अभी पाइपिंग समझ लिजे कि कैसे लगानी है मैं सीधी मैंने पाइपिंग काट के रखी है और यहां पे मशीन वाला जो ओल होता है वो उसको लगा दीजे फिंगर से उसके बास उस पर कोई भी सिलाई लगाईए वो फटेगा नहीं तो यहां मैंने यह सिलाई लगा ली है यह देख सकते आप पाइपिंग की पाइपिंग को फिनीश करने के बाद आप हम इसमें जिप लगाएंगे तो जिप इसी के बराबर हम में लेनी है और सिम्पल सा है जिप को नीचे सीधे में नीचे मैंने रखा है उसके उपर यह पाइपिंग वाला पीस रखके हमें एक सिलाई लगा देनी है बिल्कुल सिम्पल तरीका बता रही हूं मैं इस तरह से एक सिलाई लगा के इसको अटेच कर लिया मैंने यह देख करने के बद ये वाला जो पार्ट है उसको हम यहां पर रखेंगे यह जो लाइन है उसके उपर और लाइन के उपर रख करके इस पर एक शिलाई लगा करके जिप को पूरा अटैज कर देंगे इसमें तो यह अटैज हो जाएगा तो गाईस इदेखे ये जिप मैंने इसमें बहुत सिंपल तरीके से लगाई है और जटपट आप लगा लोगे इसमें तो ये जिप लगा लिए मैंने अब इसको फोल्ड कर लीजे फोल्ड करने के बाद यहाँ पे भी हमें एक सिलाई लगाएंगे यह वाला पकड़के बहुत जर्णा सी सिराई लगानी है और साथ साथ हमें इसमें वैल करों लगाना है तो वैल करों लगाने की लिए देख लीजिbereich वैल करों इस तरह से मारकिट में आपको इजली मेल जाएगा मीटर से चोटा पीस कट कर लिया है मैंने और इसको इस तरह से लगाना है कि सबसे पहले हम उपर की तरफ लगाएंगे यहां पर बीच ओ बीच में सेंटर ले लीजे और गुलाई से थोड़ा नीचे लगाना है और नीचे मैं सेट करूंगी इसको यहाँ पर इस तरह से सेट करके इसको चारे तरफ हम इसमें स्टेचिंग कर देंगे और सिलाई लगा देंगे तो यहाँ पर गाज देखे यह मैंने वेलक्रो जड़ दिया है इसमें तो बहुत पतली से सिलाई हमें लगानी है तो बहुत पतली सी मैंने इसफे सिलाई लगाई है ताकि ये flap बन सके यहाँ पर बस इतना ही करना है अब हम दूसरा वाला वैलक्रो जड़ेंगे उसके लिए मैंने इस पर मांक किया हुए है मांक करके हम packet के उपर इस तरह से चिपकाएंगे ताकि जो mark हमने लगाया है वो जाकि उस site चिपक जाए यह mark आ गया है इसको थोड़ा सा और set कर लेंगे और set करके हम यहाँ पर velcro लगा देंगे pin up कर लीजे आप पहले और दूसरा वाला velcro भी यहाँ पर लगा दीजे तो यह देखिए velcro मैंने यहाँ पर set कर दिया है इस पर मैंने सिलाई लगा दी है अब इसको set करते हुए चारो तरफ से हम cutting करके इस पर एक सिलाई लगा देंगे ताकि हमारा जो transparent packet है वो set हो जाए इसमें और साथी साथ यहाँ पर मैंने पट्टियां कट करके रखी है तो पट्टियों को सबसे पहले हम पीछे की तरफ लगाएंगे जो हमने एक सिलाई लगाई थी वहाँ पर set करेंगे उसके बाद से इसी तरह की पट्टि हम चारो तरफ जितनी भी हमारी open पार्ट है उसमें हम लगाके इसको क्लीन कर लेंगे और जड़ देंगे पूरा तो यह देखे गाई यह मैंने पूरा लगा दिया है इसमें यह देखे बहुत अच्छे से इसमें फिनीशिंग आ गई है मैं चारो तरफ से दिखा दे रही हूँ आपको इस तरीके से हमें इस पर चारो तरफ piping लगा लेनी है piping लगाने के बाद यह मेरा साडी कवर बनके ready हो गया है चलिए इसमें हम साडी डाल के देख लेते हैं किस तरीके से इसमें साडी आ जाएगी साथी साथ आप इसको बंद भी कर सकते हैं तो यहां पर गाईस साडी को मैंने इतने ही बड़ा फोल्ड करके रखा हुआ है और इसको मैं इसमें सेट करके दिखा देती, आप को आप पूरी साडी का सेट भी इसमें रख सकते हैं और अपनी साड़ी अगर बहुत हैवी है या दो तीन साड़ी रखने है तो इसी हिसाब से आपको साइज इसमें बढ़ा लेना है तो यह देखिये हैं अच्छे से साड़ी इसमें एड्जिस्ट हो गई है आप इसमें एक और सारी भी रख सकते हैं इतनी इसमें स्पेस है अभी, सात्पी साथ मैं बता रही है। कि टु इन Ausw Sinn की तरह से आप इसको यूज कर सकते हैं तो इस spend मेश अ featuring everywhere संच रखरे इसको एक वालग हम रहा रही है। एक वी तूर से आप इस साइड्स के कॉर्णनर को फोल्ड कर लीजे और बीच में से वेलक्रो जो है वो बंद कर दीजे अब ये आप कहीं पर भी अगर स्पेस आपके अलमारी में कम है तो आप इस तरह से इसको रॉड में अलमारी के आप हैंग भी कर सकते हैं तो दो तरीके से आप इसको यूज कर सकते हैं इसलि फ्लैप के भी सिर्फ जिप से ही चारों तरफ पाइपिंग करके बना सकते हैं इस आगे मेरी चैनल पे आपको किस तरह की वीडियो देखनी है कॉमेंट करके जरूर बताईएगा सब्सक्राइब लाइक शेयर जरूर करिएगा और बैल आइकन दबाना मत भूलिएगा बैल नोटिफिकेशन आप तक पहुँच जाएगी थैंक यू बाई